हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बना रही हूँ सीका पोहा का चिवड़ा। यहाँ पर मैंने 500 ग्राम सीका हुआ पोहा लिया है। ये वज़न में हल्का होने के कारण बहुत सारा दिखाई दे रहा है। सिका हुआ पोहा को मैंने छलनी से छान कर साफ़ कर लिया है और चिवड़ा हम इस तरह से बड़े बर्तन में बनाएँगे। बर्तन के अंदर सबसे पहले हम सिका हुआ पोहा डाल लेंगे और उसे इस तरह से थोड़ा सा बीच से ऊँचा कर लेंगे। सबसे पहले मैं डाल रही हूँ दाल मोठ। इसके अंदर मसूर है, ये तली हुई मसूर है और साथ में ही कश्मीरी सेव है। इसे हम इस तरह से साइड से डालेंगे। दाल मोठ मैंने 100 ग्राम डाला है। 200 ग्राम डालेंगे दाली। दाली होती है चने की दाल जो कि तली हुई होती है। 200 ग्राम डालेंगे तीखी बूंदी, इसे भी साइड से डालेंगे। मूंगफली दाने, ये है नारियल और कड़ी पत्ता, इन्हें मैंने तल लिया है, इन सभी को भी डाल लेते हैं। चिवड़ा में खट्टा मीठा बना रही हूँ, इसलिए डालेंगे सिट्रिक एसिड। ये दो पिंच लिया है मैंने और इसे बारीक सा पीस लिया है। इसे भी साइड से डाल लेते हैं इस तरह से चारों तरफ़ बिखेर कर। एक चम्मच डालेंगे नमक। चिवड़ा खट्टा मीठा है तो शक्कर डालना भी ज़रूरी है, तो मैं यहाँ पर आधी कटोरी पिसी हुई शक्कर डाल रही हूँ। अब ये जो बीच वाली जगह मैंने खाली छोड़ी है, इसमें डालूँगी मैं दो चम्मच जीरावन। जीरावन डालने से स्वाद बहुत ही अच्छा आएगा। एक चम्मच डालेंगे हल्दी पाउडर, इस तरह से थोड़ा सा बीच में बिखेर कर डालेंगे। दो चम्मच डाल रही हूँ लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर भी इस तरह से बीच में ही डालेंगे। हल्दी और लाल मिर्च पाउडर हमने इस तरह से बीच में इसलिए डाला है कि अभी हम इसके ऊपर गरम तेल डालेंगे। गरम तेल डालेंगे तो हल्दी का कलर बहुत अच्छे से आएगा और लाल मिर्च हमारी गरम तेल में सिक जाएगी तो इसका कच्चापन भी निकल जाएगा। अगर हम शक्कर पर गरम तेल डाल देते हैं तो ये पानी छोड़ देता है, इसलिए तेल हमें सिर्फ बीच के हिस्से में ही डालना है। यहाँ पर ये एक कटोरी से थोड़ा कम तेल है, इसे मैंने अच्छे से गर्म कर लिया है और इसके अंदर मैं दो चम्मच सौंफ डाल रही हूँ। अब ये गरम तेल हम हल्दी और लाल मिर्च के ऊपर इस तरह से डाल देंगे और चम्मच की सहायता से इसे गरम-गरम ही हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि हल्दी का कलर पूरे चिवड़ा में मिल जाए। इसे हाथ से मिक्स ना करें, चम्मच से करें।
आप देख रहे हैं चिवड़ा का कलर भी बहुत अच्छे से आया है और ये स्वाद में भी बहुत ही टेस्टी है। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। यहाँ पर मैंने 500 ग्राम पोहा लिया है और उसके अंदर दूसरी सामग्री मिलाकर अभी बनने के बाद इस चिवड़ा का वज़न एक किलो हो गया है। आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए और भी इस तरह की रेसिपीज़ देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। साथ में ही मैंने गुजिया की रेसिपी भी शेयर की है। अगर आपने इसका वीडियो नहीं देखा है तो लिंक साथ में दे रही हूँ, इसे भी ज़रूर ट्राई करें।